पंजाबी लोग कहाणी दुल्ला पटी, आवाज मानप्रीत सहोता, कहा जानदा है के एक पिंट विच एक गरीब ब्रह्मन रहेंदा सी, उधे दो मुट्यार ती यहां सन, उधो में मंगियां हुई यहां सन, पर उगरीब भी करके उनना दा व्या ने सी कर सक्या, उस इलाके मुगल हाकम बड़ा निर्दाई सी, उन नौजवान कौरियां कुडियां नू जोरी चुक्के ले जाया करदा सी, उस हाकम दे कन्नी इना दोहां मुट्यारां सुन्दरी ते मुंदरी दे हुसंदी कंसो पई, उस ने इना नू जोरी चुक्कन दी व्योंत बना लई, इस गल कम तो डर्दे सी, ते बिना व्यातों कुडियां अपने कारल जान ली, उर राजी ना होये। ब्राह्मन पास उस समय दो इकठे व्या करंदी समर्था नहीं सी, उन निरास होया कारनू मुड़ प्या। राविच जंगल पैंदा सी, उथे दुल्ला पटी ना दा सूर्मा डा वो उस ब्राह्मन नू जंगल विच आके दुल्ला पटी दा ख्याल आया, वो दुल्ले दी पाल करदा होया दुल्ले पास पुझ गया, ते उन्हों अपनी वेधना जा सुनाई, दुल्ले ने आख्या, तु कोई फिकर ना कर, तेरिया तीया, मेरिया तीया ने, मैं उन्हा व्या अपने हत्थी करांगा आप। तू निश्चिंत हो के अपने कारनू मुढ जा। व्या अपने वलनों कुछ ना कुछ गुड शकर ते दाने दान दितते। सेर सकर पाई हो, कुडीदे बोजे पाई हो, कुडीदा लाल पटाका हो, कुडीदा सालू पाटा हो, सालू कौन समेटे हो, चाचा गाली देसे हो, चाचे चूरी कुटी हो, जीमी दार आलुटी हो, जीमी दार सदाओ हो, गिनगन पॉले लाओ हो। दुल्ला पट्टी पंजाबियां दा हर्मन प्यारा लोक नायक है उस सांदल बार पच्छमी पंजाब पाकिस्तान दे इलाके दा सूर बीर अंखी योदा होया है जिसने अकबर जहे मुगल बादशा विरुद बगावत दा चंडा बुलंद करके अपने बाप ते दादे दी मौत दा बदला लेंड ले अपनी शहादत दे दे दी ते पंजाबियां दे दिलांते राज करन लगा एवार ता अकबर समराट दे राज समय दी है दुले दा बाप फ्रीद मुसल्मान पट्टी राजबूथ सी ओ लहार दे लगे संधल बार दे लाके विच रेंदा सी ओ दा बाप बड़ा बहादर ते अडबस बादा मालक सी ओ मुगल सरकार दी इन मनन तो इनकारी सन मार ताड करनी उन्हांदा मन पौँन दा शुगल सी उनने बादशाह नू जमीना दा लगान देना बंद कर देता मुगल सरकार दे करंचारियां नू उट्टिच समझ दे ते लुट मार करके पजा दन दे लगान दी वसूली ना होन करके ते उनना दियां मारता आड़ियां खबरा ने अकबर दे गुसे दा पाराचार देता अकबर ने उनना दोहां दियां मशका बन के दरबार विच पेश करंदे हुकम दे देते मुगल फोजा ने फ्रीद ते उदे बाप नू जा फड़िया ते अकबर दे लहोर दरबार विच पेश कर देता अक्बर ने अग्गे लोकां विच दैशत फैलाण वास्ते उन्हों दे सिर कलम करके लाशां विच फूस पारके लहोर शेर दे मुख द्वार ते पुठियां लड़काउन दा हुकम दे दता फ्रीद ते उदा बाप बढ़का मार दे होए शहादत दा जाम पी गए फ्रीद दी शहादत समे उदी पतनी लद्धी पंज महिने दी गर्ब वती सी फ्रीद दी मौत तों चार महिन्या मगरों दुल्ले दा जनम होया उस दी दादी ते माँ उदे चेरे नू वेख के नूरों नूर हो गी या एक अनोखा जलाल उदे मथे ते टपक रहा सी दादी दुल्ले तों मोरा वार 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 वंड रही सी खुशी सामबे आसंबाली ने सी जान दी एक आस एक सुपना उना दे सामने साकार हुंदा नजरी आ रहा सी कुद्रती होनी वेखो एन उससे दिन अकबर दे कार वी पुत जमया ओधा ना उन्हें शेखु रख्या जो वड़ा होके जहांगीर बादशा बनेया अकबर ने नजूमिया नों आख्या कोई ऐसा उपादस्सो जिसनल शेखु सूर्बीर बलवान ते इंसाफ पसंद व्यक्ती बने एक नजूमिने आख्या बादशा सलामत अपने राज दी अजही बहादर सेतमंद राजपूद और द द द द शेखु नू चुंगाया जावे जिसने शेखु द जनम वाले दिन ही अपने पुत्तर नू जनम दित्ता होवे जही सूर बीर मा दी पाल लई सारे राज विच एलची पेज़े गए किसे लद्धी बारे जाख या के उसने पुत्तनू जनम दित्ता है लद्धी नू बादशादे दरबार विच बलाया गया बादशादा हुकम की में टाल दी? शेखुनू पालन दी जिम्यवारी उने लेले मुगल सरकार वल्लों लद्धी दे पेंड ही अनेका सोख सहूलता मुहया की तिया गया दुल्ला ते शेखु कठे पलन लगगे दोनो लद्धी दा सीर चुंग दे दोहानू ओ इकको जा प्यार दें दी समा अपनी तोरे तोरदा रहा शेखुने अपने बाप पास आखर जाना ही सी अकबर ने दुल्ले ते शेखु दी प्रीख्या लई कोडसवारी नेजा बाजी ते तीर अंदाजी विच दुल्ला शेखुनू मात दे गया अकबर ने सोचया कि ते लद्धी ने दुद चुंगा अंच वितकरा ना कीता होवे लद्धी ने अकबर दे चेरे दे हावपा वेख के आख्या हुजूर मैता दोहानू इकको जिनना दुद चुंगाया है अकबर शुकर गुजार सी के लद्धी ने उस दे पुतनू अपना सरीर चुंगा आके पाले है उन्हें इनाम वजों बहुत सारीया मोरा लद्धी दी चोली पाके आख्या मैं तेरा देना ता नहीं दे सक्दा आ कुछ रकम है एदनाल दुल्ले नू चंगी तलीन दो आई वड़े होन ते मैं एनू अपने दर्बार चे वड़ा रुतबा दे आँगा लद्धी ने अकबर दा शुकरिया अधा कीता ते दुल्ले नू लेके अपने कार आ गई दुल्ले नू दीन्नी सिख्या देनली काजी पास मसीत्य पढ़ने पाया गया उन्नू नियम बाद करडी सिख्या पसांधना आई ओ एक दिन काजी नू कुट के करद ओड़ाया ते अपने हानिया नल जाके खिड़न लग पया दुल्ला जुआनी विच पैर तरन लगा ओ अल बेले सुभा दा मालक सी कुल्ली हवा विच चुंगिया परन वड़ा हीरा हरन उन्ने अपने पेंड़ दे मुड़या दी टानी बनाली ते उन्ना दा सरदार बनके लगा अनुखियां हरकतां करन ओ जंगल बेलियां विच कुम दे खरमस्तियां करते दुल्ले दी चारदी जुआनी ओदा सरुआ वरगा सरीर गेली जहा जुसा दगदग करता चेरा ते ओदा अमोड सुभा लदी नू सुचाच पादें दा ओ ए जान दी सी के ओदे बाप, फरीद दा विदरोही खून ओधियां रगांच दौड रहे हैं एग खून किसे विढ़ेवी उबाला खा सकता सी ओधियां खरमस्तियां ते उल्लाबे लदी लई सेयां मुसीबदा खडियां कर सकते सं दुल्ले दा पाणी पर दियां तीमियां दे कड़े गुलेला मार के पर नन्दा शौक दिनों दिन वद रहा सी नित उलांबे मिल दे लद्धी ने जनानिया नो मिटी दियां गागरा दी था लोहे दियां गागरा ले दितियां पर ओ लोहे दियां सागा नाल अपना शौक पूरा करदा रहा आखर सती होई नंदी मिरासन ने एक दिन दुले नू उधे बाप दादे दा ताना मारया बोली मार के नंदी फना कर दी सीना दुले दा चाक हो जामदाए बाप दादे दा एते सूर्माए का नू नित गरीब दुखामदाए एते जोर दुखामदा औरतानों तेनू रती हयाना आमदाए तेरे बाप दादे दियां शा अकबर खलना पुठियां चाल हामदाए खल पो उदे नाल पराए के ते उचे बुर्ज ते चाल अटकाम दाए अज तीक लहोर विच लटक लिया उथे जोर ना कासनू जाम दाए नंदी मिरासन दे मेने नाल दुला चंजोड़े आ गया राजपूती हून उधियां रगा विच उभाले खान लगा उसिद्ध अपनी मा लदी को जाके गर जा मा मेरी ये सचो सच दस मेरे बाप ते दादे दी मौद के में होई आ लदी ने सारी होनी बीती दस के अपने कार दी अंदर ली कोठडी दा भूहा खोल दुले नू केहा सूर में आ पुत्ता मैं इसे दिन दी उडी कार दी सी जिने किसे ना डूखां दी टैन इसी मननी किसे अगे सिर नी सी चुकाया लिश लिश कर दे हत्यार छवियां गंडासे नेजे टकुए ते तीर कमान ते एक नगारा वेह के दुले दा चेरा लाल सुहा हो गया अनुकियां तर्बाने उदे सरीर चे चर्नाटा छेड़ देतियां सरीर पाफा चड़न लगा दुले नगारे ते डगा मारया नगारे दी तमक लहोर दे शाही मेला नाल जाटक राई ए बगावत दी सूचक सी दुले ने पिंड़ दे सारे जवान अकठे कीते ते सारे हथ्यारों विच वंड़ देते उन्हें अपने मन नाल मुगला विरुद बगावत करन दा फैसला कर लिया होले होले पंच सौ जवान उदिनाल जुड़ गय सांदल बार दे इलाके विच उना तर्थली मचा देती जड़ा वी जाबर उद्रों लंग दा उनो और लोट लेंदे ते लोट दा माल घरीबां विच वंड देंदे दुले दी बहादरी, निडरता, द्यालता ते घरीब परवरी दी खुश्बू दूर दूर तक फैल रही सी ओ बड़ी निडरता नाल सांदल बार विच कोम रहा सी ओधी बहादरी दे नित नवें किसे सुनननों मिल दे सारा इलाका उस ते मान कार रहा सी दुले दे बाप दी शहादत दे अवसर ते लद्धी दे परावा ने उस दी कोई सार नहीं सी लई इस करके दुले नू अपने नानकियां ते रोज सी इससे रो कारण उसने अपना पहला हला अपने नानकियां दे पेंड चदेडां ते बुलिया ते नान केयां दा वग केर के अपने पेंड लेयाया ते लवेरियां घरीब गुर्बयां ते लोडवंदां चे वांड देतीया एक वरी अली ना दा सुधागर पांच सो कोडे खरीद के लई जा रहा सी उन्हों रात पेंड कटनी पै गई दुल्ले ने उदे कोडे लुटके अपने साथियां विच वांड देते अली बथेरा रोया पिट्या अकवर दा ड्रावा वी देता दुल्ले ने उन्हों कुट कुट के पजा देता इसे तरह दुल्ले ने मोदे शाहू कार दियां दौलत नल पर यां खचरां खोले यां इन्हा लुट्टा खोहा दियां खबरा मुगल सरकार को पुझ दियां रही यां लोकांच दुल्ले दा दबदबा एना वाद गया कि उन्होंने सरकारी लगान देना बंद कर देता मुगल एल कारां विच पगदेन माच गई अकवर दे दरबार विच दुल्ले वल्लों मुगल दरबार विरुद कीती बगावद्धी सू ये पचाउं दे रहे अकवर ने एस बगावद्धी परताल लई एक जसूस उचेचे ताउरते सांदलबार पेजिया पर दुल्ले नूँ पता लगन दे उसने जसूस दिया दाड़ी मुच्छा ही मुन देतिया अकवर नूँ जिदो एस गलता पता लगा था उन्हें दुल्ले नूँ उदे परवार समेत मश्का बन के दरबार विच पेश करन दा हुकम सुना देता मिर्जा निजाम मुद्धीन ने दुल्ले नू फटके लिया औन दा बीडा चुक लिया मुगल फॉजा ने सांदल बारवल कूच कर दता चड़या सी मिर्जा नजाम दीन हाथिया नू मद्धां सी पे आईया परके दारूदिया बोतलां ले आवदे हाथिया दे सुन्दा विच पाईया जदो हाथिया नू चड़िया लोरिया मारन चीकां ते खान कर लाइया हॉली हॉली पिंडी विच जावडे टकरा दर्शनी दर्वाजयानू लाइया सारे बैठ का दिवान खाने टा असुटे इट्टां बना आके विच खंडाइया टके टके दे सपाही अंदर जावडे मारन चमकां ते करन करड़ाईया मुगल फॉजा ने पिंडी नू जा के रिया एड़ी पारी सैना दा मुकाबला करना दुल्ले लई सुखेरा नही सी दुल्ले दे छोटे पाई मेरू अमली ने पहले दिन मुगला नल जा लड़ाई कीती ते उनाच पाजरां पादेती या अगले दिन बड़ी भादरी ना लड़दा होया दुल्ला मुगल फॉज दा केरा तोड़ के मिर्जा निजामुदीन दे गल जापया शक्तिशाली हुकूमत विरुद मुठी पर योद्यां दी बगावत पला किन्ने को दिन कट सक दी सी मुगल फॉज ने दुल्ले नू जोँदे जी गृफ्तार करन दा बड़ा जतन कीता पर उना दे हाथ आणवाला किते सी आखर दुल्ला अपनी बहादरी दे जोर दिखोंदा होया शहीद हो गया उसने मुगला दी इन न मननी परन्तु शहादत दा जाम पी के अमर हो गया दुल्ले दे अंत बारे एवी आख्या जानदा है के लड़ाई विच दुल्ले ने मिर्जा नजामोदीन दे छके छुडा के उनू बंदी बना लिया परन्तु मिर्जे ने लद्धी दे तरले मिंता करके अपनी जान बख्षा लिई दुल्ले नू शेखुनन मुलाकात कराउन दे बहान ने अपने नाल ले गया दे तो खेनल शिराब बला के उसनू कैद कर लिया होश ओन दे दुल्ले ने कैद खाने विच टक्रा मार मार के अपनी जान दे दिती ते मुगलागे सिरना चुकाया पॉमे पंजाब दा अंखीला सूरबीर दुल्ला अजवी पंजाबियां दे दिलांते राज करता है उस दी बहादरी दे किस्से पंजाबी बढ़ियां लटका नाल पढ़ दे ते गौंदे ने दुल्ले दी जीवन गाथा नू पंजाब दे किस्सा कारा ने बड़े अनूठे अंदाज विच गाया है किशन सिंग आरफ रचत किस्सा दुल्ला पटी ते पाली सिंग कवीशर रचत आवाजा दुल्ला पटी पंजाबियां दे हर्मन प्यारे किस्से ने जिनानों पढ़के ओ दुल्ला पटी नों बारंबार सिजदा कर देने एसी लोग कहाणी दुल्ला पटी आवाज मानप्रीत सहोता